नमस्कार मैं नेहा और आप देख रहे हैं हमारा खास कारेकरम सेर सपाटा दुनिया में कई शेहर बहुत खूपसूरत हैं लेकिन कुछ जगाओ पर शेहरों तक पहुँचने वाले रास्ते और भी जादा खूपसूरत होते हैं कई बार मंजिलों से जादा खूपसूरत रास्ते होते हैं कई रास्ते इतने जादा मनमोहक होते हैं कि मंजिल तक पहुँचने का मन ही नहीं करता है मेरे जैसे लोगों को तो ट्रेन का सफर बहुत मनमोहक लगता है ऐसे में अगर बात सबसे खूपसूरत ट्रेन रूट्स की हो तो तब तो मामला ही कुछ और होता है ना सिर्फ ये ट्रेन रूट्स सफर की ठकान को दूर कर देते हैं बलकि आपके जहन में बहुत अच्छी आदे छोड़ जाते हैं भले ही अभी कोरोना वाइरस के दोर में आप इन में से किसी ट्रेन रूट्स में ना जा पाएं लेकिन फिर भी इन ट्रेन रूट्स की खूपसूरती और खासियत के बारे में जरूर जान लीजिए अड़ जब सकते हैं पहले नमबर पर आता है कैनेडा का रेलवे रूट कैनेडा का ये एक बहुत खुबसूरत ट्रेन रूट है यहां British Columbia में Vancouver और Banff के बीच में पत्रीले पहाड और कैनेडा का सबसे खुबसूरत रेल रास्ता है सर्दियों के समय में ये इलाका बर्व से ढखा रहता है ट्रेन की खिड़के से ना सिर्फ खूबसूरत मोसम बलकी पहाड, जंगल, तालाग और बादल आधी दिखाई देते हैं ये ट्रेन जर्णों के बीच में से गुजरती है यात्रियों को कंपलूप्स शहर में नाइट स्टे भी मिलता है अगर आपने सारुखान और काजोल की दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे देखी है तो उसमें ये ट्रेन रूट दिखाया गया है ये ट्रेन स्वीजलेंड के सबसे मनमोहक दो रिजोट्स के बीच में चलती है स्वीज एल्प्स की खुबसूरती देखने का सबसे अच्छा तरीका यही ट्रेन है खिड़कियां बहुत बड़ी और साफ आइने वाली हैं जहां से आपको बर्फ से लदे पहाड, साफ पानी के तालाब और जंगलों के बीच में से गुजरेगी ये ट्रेन 91 सुरंगो और 291 बिट्स से होकर गुजरती है इसका हाई पॉइंट 6706 फिट है और इस ट्रेन का टिकेट लेने के बाद आपको ये लगेगा कि बस यही जंगा जन्नत है ये ट्रेन रूट न्यूजिलेंड में है और जैसा कि हम सभी जानते हैं न्यूजिलेंड दुनिया के कुछ सबसे खुबसूरत देशों में से एक है यहां का प्राकर्तिक नजारा बहुत मनमोहक है और ये ट्रेन आपको न्यूजिलेंड की सुन्दरता का लुफ्ट उठाने में मदद करेगी ये ट्रेन आपके लिए बहुत अच्छा आप्शन होगा अगर आप अराम दायक तरीके से न्यूजिलेंड गूमना चाहते हैं तो ये क्राइस्टर्स शहर से शुरू होती है और वैम करीरी नदी के किनारे से होते हुए कई सारे खेत खलियान जंगलों के बीच से होती हुई आगे जाती है पहाडों से होती हुई ये ट्रेन जंगलों के बीच पहुंच जाती है और पिर अपने अंतिम इस्थान ग्रे माउट में आती है जो खुद एक भहुत खूबसुरत शहर है ये ट्रेन रूट हैडी पोर्टर सीरीज की दूसरी फिल्म में फिल्म आया गया था ये स्कॉटलेंड के सबसे सुन्दर रास्तों में से एक है स्कॉटलेंड के बीहड से हरे भरे जंगलों तक सब कुछ यहां दिखाई देता है यहां पर सुन्दरता की कोई कमी नहीं है और ना ही आपको यहां आकर ऐसा लगेगा कि आप यहां क्यों आए है भले ही ये रूट आपको थोड़ा सब पुराना दिखाई देगा पर इसमें बहुत खूबिया नजर आएंगी आपको इस रूट में बहुत सी खूबसूरत वादिया दिखाई देंगी ये सिर्फ खूबसूरत ही नहीं बलकि अनोकर ट्रेन रूट भी है ये 5,772 मील लंबा दुनिया का सबसे बड़ा रेल रूट है और ये पूरे साइबेरियन विजन का चक्कर लगाता है मोस्को से वेलादी वोस्टोक तक जाने वाला ये रूट पूरे एशिया में फैला हुआ है और एक पैसेंजर पूरे 8 दिन के लिए यातरा कर सकता है नदी, पहाड, बरफ से होते हुए गरम रास्तों पर आने वाला ये रूट बहुत मनमोहक है और आपको ये वाकई बहुत पसंद आ सकता है इस ट्रेन में 1st क्लास, 2nd क्लास और Economic क्लास सीट के आप्शन है इन खुबसूरन ट्रेन रूट्स के बारे में जानकर हो सकता है आपका भी मन कर रहा होगा इन तक पहुचने का अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे शेयर जरूर कीजिए और इन से जुड़ा experience है तो हमें comment box में जरूर बताएं ऐसी ही और जानकारी के लिए जुड़े रहिए मीडिया दरबार के साथ धन्यवाद